या देवी सर्वभूतेषु माँ कात्यायनी रूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। माँ कात्यायनी की जय हो। आप सभी को छठे नवरात्र की हार्दिक शुभकामनाएं। नवरात्र का छठा दिन है और इस दिन माँ दुर्गा के कात्यायनी स्वरूप की पूजा की जाएगी। इसके साथ ही सर्वार्थ सिद्धि योग और रवि योग का भी प्रभाव बना रहेगा। माँ दुर्गा के इस स्वरूप ने ही महिषासुर नामक राक्षस का अंत किया था। दुर्गा सप्तशती में मध्य चरित्र, जिसमें महिषासुर नामक असुर का उल्लेख मिलता है, उस असुर का वध करने वाली देवी कात्यायनी है। इसीलिए माँ कात्यायनी को महिषासुर मर्दिनी के नाम से भी जाना जाता है। माँ कात्यायनी आंतरिक शक्ति का प्रतिनिधित्व करने वाली जगत जननी है। मान्यता है कि विधि विधान के साथ माता की पूजा करने से जीवन के सभी कष्ट दूर होते हैं और धन धान्य में वृद्धि होती है। माँ कात्यायनी ब्रजमंडल की अधिष्ठात्री देवी है। कैसे पड़ा माता का नाम? महर्षि कात्यायन की कठोर तपस्या से प्रसन्न होकर माँ दुर्गा ने महर्षि के यहाँ पे जन्म लिया था। महर्षि कात्यायन के यहाँ जन्म लेने पर माता का नाम कात्यायनी पड़ा। माँ दुर्गा ने ऋषियों तथा देवताओं के कार्यों को सिद्ध करने के लिए महर्षि के यहाँ जन्म लिया था। माता कात्यायनी अमोघ फलदायिनी है और इनका ध्यान कर लेने भर से जीवन के सभी दुख दूर हो जाते हैं। माँ कात्यायनी को ब्रज की अधिष्ठात्री देवी भी कहा जाता है। भगवान श्री कृष्ण को पति रूप में प्राप्त करने के लिए ब्रज की गोपियों ने इन्हीं माता की पूजा की थी। गोपियों द्वारा यमुना तट पर पूजा करने के बाद माता जहाँ प्रतिष्ठित हुई, भगवान श्री कृष्ण ने भी माता कात्यायनी की पूजा की थी। माँ कात्यायनी की पूजा अर्चना करने से जीवन के सभी कष्ट तो दूर होते ही हैं, साथ ही विवाह में अगर कोई समस्या आ रही होती है तो वह भी माता के नाम लेने भर से दूर हो जाती है। यह दिन विवाह योग्य भक्तों के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। माता के आशीर्वाद से भक्तों को अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष की प्राप्ति होती है। माँ कात्यायनी अद्भुत तरंगों से सराबोर आज्ञा चक्र की ऊर्जा है। आज्ञा चक्र शरीर में शक्ति केंद्र का छठवां मूल चक्र है। माँ कात्यायनी का संबंध बृहस्पति ग्रह से है और आंशिक रूप से शुक्र ग्रह से भी है। महिषासुर मर्दिनी का यह स्वरूप बेहद दिव्य और भव्य है। माँ स्वर्ण के समान चमकीली है। माँ कात्यायनी की चार भुजाएं हैं, जिनमें दाईं ओर वाली भुजा अभय मुद्रा में है, नीचे वाले हाथ में कमल है। वहीं बाईं ओर की तरफ ऊपर वाली हाथ में तलवार तथा नीचे वाले हाथ में कमल सुशोभित है। माँ कात्यायनी की सवारी सिंह है। नवरात्र के छठे दिन की पूजा भी अन्य नवरात्र की तरह ही की जाएगी। माँ कात्यायनी की पूजा शुरू करने से पहले चारों तरफ गंगा जल से छिड़काव करें और माता का ध्यान करें। इसके बाद माता के आगे घी का दीपक जलाकर पूजा अर्चना करें।
माँ को पीले पुष्प, पीले नैवेद्य अर्पण करें। साथ ही रोली, अक्षत, लाल चुनरी, धूप, दीप आदि चीज़ों को अर्पण करें और पूरे परिवार के साथ माता का जयकारा लगाएं। अगर आप अग्यारी करते हैं तो माता को लौंग, बतासा आदि चीज़ें अर्पण करें। साथ ही आज माता को शहद भी अर्पण करें। इसके बाद दीपक और कपूर से माता की आरती उतारें। इसके बाद माता के जयकारे करें। इसके बाद माता, इसके बाद दुर्गा सप्तशती और दुर्गा चालीसा का पाठ करें। और आज के दिन माँ कात्यायनी के मंत्र का कम से कम ग्यारह या इक्कीस बार अवश्य जाप करें। शाम के समय में भी माँ दुर्गा की आरती करें। नवरात्रि के छठवें दिन माता की पूजा मधु यानी शहद से करना बहुत उत्तम माना गया है। आज माता को भोग में शहद अर्पण करें। आज इसके लिए आप पान में शहद मिलाकर माता को भेंट कर सकते हैं। शहद के अलावा माता कात्यायनी को मालपुए का भोग भी लगाते हैं। शीघ्र विवाह के लिए गोधूली वेला में पीले कपड़े धारण कर माता की पूजा करें। इसके लिए सबसे पहले दीपक जलाएं और माता को पीले पुष्प चढ़ाएं और फिर माता को शहद के साथ तीन हल्दी की गांठें चढ़ाएं। हल्दी की गांठों को अपने पास सुरक्षित रखें, मनोकामना पूर्ण होगी। माँ कात्यायनी का मंत्र कंचनाभा वराभयम पद्माधरा मुकुटोज्ज्वलाम स्मेरमुखी शिवपत्नी कात्यायनी नमोस्तुते। चंद्रहासोज्ज्वलवलकरा साइलवरवाहना कात्यायनी शुभम ददा देवी दानवघातिनी। या देवी सर्वभूतेषु माँ कात्यायनी रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। काल पुरुष सिद्धांत के अनुसार देवी कात्यायनी व्यक्ति की कुंडली में नवम एवं द्वादश भाव पर अपना आधिपत्य से व्यक्ति के धर्म, भाग्य, इष्ट, हानि, व्यय और मोक्ष पर अपना स्वामित्व रखती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार इनकी दिशा उत्तर पूर्व है। इनकी पूजा का सर्वश्रेष्ठ समय है गोधूली एवं इनकी पूजा पीले पुष्पों से करनी चाहिए। इन्हें बेसन का हलवा और मालपुए का भोग लगाएं। श्रृंगार में इन्हें हल्दी अर्पण करना श्रेष्ठ रहता है। देवी कात्यायनी की साधना उन लोगों के लिए सर्वश्रेष्ठ है जिनकी आजीविका का संबंध अध्ययन, लेखापाल यानी कि चार्टर्ड अकाउंटेंसी या फिर कर विभाग यानी इनकम टैक्स से है। इनकी साधना से दुर्भाग्य से छुटकारा मिलता है, विवाह बाधा दूर होती है और शत्रुता का अंत होता है। घर की पूर्व दिशा में पूर्वमुखी होकर पीले वस्त्र पहनकर पीले वस्त्र पर देवी कात्यायनी का चित्र स्थापित कर पंचोपचार पूजन करें। सरसों के तेल का दीपक करें, गूगल से धूप करें, सूरजमुखी के पुष्प चढ़ाएं, केसर से तिलक करें, गुड़ चने का भोग लगाएं और चंदन की माला से एक सौ आठ बार माँ कात्यायनी के मंत्र का जाप करें। पूजन के गुड़ और चना गाय को खिला दे। दुर्भाग्य से छुटकारा पाने के लिए पीली सरसों सिर से वार कर माँ कात्यायनी के निमित्त कपूर से जलाएं। विवाह बाधा दूर करने के लिए देवी कात्यायनी पर हल्दी का उपटन चढ़ाएं। शत्रुता के अंत के लिए देवी कात्यायनी पर चढ़ा बेसन का हलवा ब्राह्मणी को खिलाएं। माँ कात्यायनी जी की कथा। देवी कात्यायनी जी के संदर्भ में एक पौराणिक कथा प्रचलित है, जिसके अनुसार एक समय कत नामक के प्रसिद्ध ऋषि हुए तथा उनके पुत्र ऋषि कात्य हुए। उन्हीं के नाम से प्रसिद्ध कात्य गोत्र से विश्व प्रसिद्ध ऋषि कात्यायन उत्पन्न हुए थे। देवी कात्यायनी जी देवताओं और ऋषियों के संकट को दूर करने के लिए महर्षि कात्यायन के आश्रम में उत्पन्न होती है। महर्षि कात्यायन जी ने देवी का पालन पोषण किया था। जब महिषासुर नामक राक्षस का अत्याचार बहुत बढ़ गया था, तब उसका विनाश करने के लिए ब्रह्मा, विष्णु और महेश ने अपने अपने तेज और प्रताप का अंश देकर देवी को उत्पन्न किया था और ऋषि कात्यायन ने भगवती जी की कठिन तपस्या और पूजा की। इसी कारण यह देवी कात्यायनी कहलाई। महर्षि कात्यायन जी की इच्छा थी कि भगवती उनके यहाँ पुत्री के रूप में जन्म ले। देवी ने उनकी यह प्रार्थना स्वीकार की और अश्विनी कृष्ण चतुर्दशी को जन्म लेने के पश्चात शुक्ल सप्तमी, अष्टमी, नवमी तीन दिनों तक कात्यायन ऋषि ने इनकी पूजा की और दसवीं को देवी ने महिषासुर का वध किया और देवों को महिषासुर के अत्याचारों से मुक्त किया। नवरात्रि के षष्ठी तिथि को कार्य सिद्धि का मंत्र है सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। नवरात्रि के छठे दिन मनोकामना सिद्धि के उपाय। जो लोग फिल्म इंडस्ट्री या ग्लैमर के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, वे देसी घी का तिलक देवी माँ को लगाएं। देवी माँ के सामने देसी घी का दीपक जरूर जलाएं। ऐसा करने से फिल्म इंडस्ट्री या ग्लैमर के क्षेत्र में सफलता तय है। खेल कूद के क्षेत्र में सफलता पाने के लिए देवी माँ को सिंदूर और शहद मिलाकर तिलक करें। अपनी माँ का आशीर्वाद जरूर ले। दोनों माँ का आशीर्वाद आपको सफलता जरूर दिलाएगा। राजनीति में सफलता पाने के लिए लाल कपड़े में 21 चूड़ी, दो जोड़े चांदी की बिछिया, पाँच गुड़हल के फूल, बयालीस लौंग, सात कपूर और इत्र बांधकर देवी के चरणों में अर्पण करें, सफलता जरूर मिलेगी। प्रतियोगिता में सफलता पाने के लिए सात प्रकार के दालों का चूरा बनाकर चींटियों को खिलाने से सफलता मिलेगी। हर क्षेत्र में सफलता पाने के लिए कुमकुम, लाख, कपूर, सिंदूर, घी, मिश्री और शहद का पेस्ट बनाकर देवी माँ को तिलक लगाएं। माँ को तिलक लगाने के बाद अपने मस्तक पर भी ये टीका लगाएं, आपको जरूर सफलता मिलेगी।
प्रत्येक क्षेत्र में सफलता पाने के लिए मिट्टी को घी और पानी में सान कर नौ गोलियां बना लें और, और इन गोलियों को छाया में सुखा लीजिए। इन गोलियों को पीले सिंदूर की कटोरी में भरकर देवी माँ के सामने रखिए। नवमी के दिन इन गोलियों को नदी में जरूर बहा दीजिए और सिंदूर को संभाल कर रखिए। जरूरी काम में जाते समय इस सिंदूर का टीका लगाकर जाइए, सफलता जरूर मिलेगी। ग्रह कलेश निवारण के लिए लकड़ी की चौकी बिछाए और उस पर पीला वस्त्र बिछाए। चौकी पर पांच अलग अलग दोनों ओर अलग अलग मिठाई रखें। प्रत्येक दोनों में पांच लौंग, पांच इलायची और एक नींबू रखें। धूप, दीप, पुष्प, अक्षत अर्पण करने के बाद एक माला ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे ओम कात्यायनी देव्ये नमः और एक माला शनि पत्नी के नाम की स्तुति करें। इसके बाद समस्त सामग्री किसी पीपल के पेड़ के नीचे चुपचाप रखकर आना है। बहुत ज़रूरी है कि गृह प्रवेश से पहले हाथ पैर अवश्य धो लें और पीछे मुड़कर ना देखें। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर व सब्सक्राइब अवश्य करें। कमेंट बॉक्स में माँ का जयकारा अवश्य लगाएं, इससे पॉजिटिव एनर्जी का संचार होगा आपके जीवन में। साथ ही और किसी विषय पर आपको वीडियो चाहिए तो ये भी कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद।